आज दिन तक की दुनिया की सबसे बेंगी जमीन की जो पर्चेजिंग हुई वो सर हिंद हतेगर साइब पंजाब में हुई चार गजगा 400 क्रोड रुपया दिया गया और वो उस जमाने का किस्ता था गुरु गोविन सिंग्जी के दो बच्चे थे दो शाहिब जाज़े थे एक तो जोरावर सिंग्जी थे एक फदे सिंग्जी थे उनको जिंदा दिवार में सुनवा दिया गया और उनकी माता थी गुज्री मा वो सेन नहीं कर पाई और वो डेथ हो गई यह 12 डिसमबर 1705 की बात है तो 13 डिसमबर को डिवान टोडर मल जी जहन गए वजीर खान साब के बात बले वजीर खान जी मुझे यह जगा इनके अंतिम संस्कार के लिए चाहिए तो उन्होंने बोला कि यह जमीन है यह जमीन में जितनी आप सोने की मोरे बिचाएंगे उतन उन्होंने बोला नहीं आप वर्तिकली बिचाओ तो उस समय 78,000 सोने के सिक्के बिचाएंगे यानि 780 किलो सोना वह 4 भाई 4 गज में तो वह आप अंदाजा लगाईए को उस जमाने में 4 भाई 4 गज के लिए 400 गज उसमें दिवान तोडर मलजी जेहन पूरा बिग गया और हीग बज़े बैंक करप उसके बाद वो गुरु गोविन सिंग जी के पाद जब मिलना हुआ दूरु गोविन सिंग जी के आँखों म वर्द ओ मुझे आप शुक जाएंगे उन्होंने क्या मनंगा मलूम है मेरे जीवन में मेरा मेरे से मेरे के बाद मुझके बाद मेरा बंस खत्म हो जाए मेरे कोई लड़का पैदा नहीं हो जो आके बोले के मेरे पुर्खो ने ये जमीन विक बोला कोई अपना गीत नहीं काले कि यह मेरा था तो आज तो अपने चार इटे करें लगा देते हैं इता नuzzle तो अपने नाम लगाते हैं यसे अपने पुर्खे कैसे थै अपने पुर्खे कैसे थैं जिन्षोन कूर सूरोड करो ये बोला कि नहीं मेरा कई नाम नहीं होना थी तो ये जो अपना अस्तित्व है ना वाँ ये पुर्खों के कारण है आप अपने उनके जारवे अंस का 0.01% भी अगर उनका कर पाएंगे ना तो परबात में अपने लिए रुड़ी होगा शीरान टोडरमाल जी की जय है त्क जाने होना था कि जपने जाने होगा भी जय होगां के नाम भी ए लुड़ी होगा है